Good morning friends, welcome back to my channel. आज सुबह सुबह चले आए हैं मेरी गांव में, क्योंकि गांव में थोड़ा काम था इसलिए आना ही पड़ा। तो संडे के दिन है तो वैसे भी स्कूल तो बंद ही है, तो आ ही सकते हैं, इसलिए चले ही आए। तो आने के बाद सोचे कि जो घर है गांव में, जो घर है हम लोगों का, वो देखने के बाद जो थोड़ा बहुत काम था वो निपटा लिए। आप सोच रहे हैं कि, कि ज़मीन के उस तरफ जाए, क्योंकि जिसमें आप जो पैडी वगैरह होते हैं तो वो ज़मीन तो घर से थोड़ा दूर है, तो इसीलिए सोचे कि चलो जी घूम के देख ही आते हैं। तो इसके लिए तो जाना पड़ेगा वो भी पैदल, और ज़मीन के पास में जो रास्ता होता है वो तो बहुत ही नैरो होता है, इसीलिए मैं और सोना जो यहाँ का जो हम लोगों का जो घर है उसका जो रखवाला है, रखवाला मतलब वो जो केयर टेकर होता है, वो उसकी बेटी है। गांव में वही है, I mean सोना ही है, उसका नाम है सोना, वो सोना ही है मेरा गाइड। <laughs> तो उसके साथ ही निकल गई। तो जाते जाते देख रहे हैं कि देखिए दोस्तों कितना सुंदर है ये mustard flower. Basically I don't like yellow colour but I like the mustard flowers. ये येलो कलर का है पर इतना सुंदर है ना, जैसा लगता है कि कोई जो सोना है गोल्ड उसको मेल्ट करके ये ज़मीन पे गिरा दिया है, ऐसा लगता है। कितना मस्त है। तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा बहुत फोटो खींच लिए। सोना ही थी मेरा कैमरा वुमन, मैन तो नहीं है, वो लड़की है इसलिए वुमन। तो आप कहती है कि एक वीडियो क्लिक करते हैं, तो इसीलिए <laughs> देखिए वीडियो भी क्लिक कर दिए। तो पैदल चलते चलते winter का मौसम तो है पर आज बहुत धूप है, इसकी वजह से गला बहुत सूख रहा है। तो यहाँ पे तो ज़मीन में पानी दिया जा रहा है, आप तो देख रहे हो दोस्तों मार्शल से। तो मार्शल का पानी देख के लगा कि चलो जी ये तो ज़मीन के अंदर से ही आ रहा है, पानी तो शुद्ध ही होगा, तो इसको ही पी लेते हैं। इतना ज़्यादा प्यास लग गई ना, क्या ही बताए दोस्तों। तो इसीलिए यहाँ पे ही पानी पीने का डिसीजन ले लिया और सोना के पास से एक गमछा ले लिया जिससे मैं सिर को कवर कर लिया, नहीं तो बहुत धूप है ना, पूरा आँख धुंधला जा रहा है, इतना धूप है। सोना के पास से ही ले लिया और सोना को मेरा हुडी दे दिया, क्योंकि इतना धूप है, हुडी पहनने वाला तो वेदर नहीं है। तो यहाँ पे सोना बैठ गई, क्योंकि ये जो छोटे वाला ज़मीन आपको दिख रहा है ये भी हम लोगों का ही है। यहाँ पे कैरेट यानी गाजर लगाया गया है। तो सोना कहती है कि जैसे बहुत ज़्यादा हो गया है यहाँ पे कैरेट का गाछ जो बोलते हैं प्लांट्स, तो इसकी वजह से ना कैरेट दुबला है। <laughs> तो सोना कहती है कि देख कितना दुबला हुआ है, तो इसीलिए सोना दो तीन तो उठाई देगी आज शायद लगता है, क्योंकि सोना को लगता है अगर ये जो प्लांट्स है वो थोड़ा ऐसे बीच बीच में अगर गैपिंग होता, एक प्लांट के बीच थोड़ा गैपिंग मिलता तो ज़्यादा बड़ा साइज़ का कैरेट हो सकता था। पर गैपिंग कम होने की वजह से कैरेट उतना मोटा या बड़ा नहीं हो पाया, बहुत ही दुबला है तो छोटा छोटा भी है। तो सोना कहती है कि चलो दो तीन कैरेट उठा ही लेते हैं। और बेसिकली मुझे कैरेट खाना बहुत पसंद है, I like carrot. जैसे लगता है कि मैं पिछले जन्म में रैबिट थी, हो ही सकता है। तो इसीलिए सोना कहती है कि देख तेरी ज़मीन का दो तीन कैरेट उठा लेते हैं फिर खाएंगे। और ठीक है चल उठा ले। तो मैं सिर्फ वीडियो कर सकती हूँ, कैरेट तो उठा नहीं सकती, ऐसे तो कोई हैबिट है नहीं, पर उसकी है तो इसीलिए वही उठा रही है। तो देखते हैं दोस्तों कितना कैरेट वो उठा सकती है, तो उसके हिसाब से ही तो खाया जाएगा। ये देखिए दोस्तों तीन कैरेट उठा सकी है, तो तीन कैरेट बहुत ही दुबली पतली है। और देखिए चलते चलते पास आ गए, ये एक स्कूल है चौकमानी को एपी स्कूल। तो ये है मेरा पापा का स्कूल, मेरे पापा इस स्कूल में ही जॉब करते थे। और स्कूल के बाहर देखिए कितना सुंदर मैरीगोल्ड है, इसे हम बंगाली लोग रक्तगादा कहते हैं। और ये देखिए यहाँ पे बहुत सारा प्लांट्स भी लगाया गया है। और ये पेड़ बहुत पुराना है, पापा जब जॉब करते थे तब भी था, अब और भी बड़ा हुआ है। ये है एक बेनियन ट्री, बहुत ही मस्त। और ये देखिए कैरेट आप धो के ले आई है सोना, आप खाने का टाइम है, आप मैं खा लेती हूँ, बहुत पसंद है मुझे कैरेट, इसीलिए कैरेट खा रही हूँ। <laughs> फर्स्ट टाइम ऐसे उठा के छिलके के साथ ही खा रही हूँ कैरेट। तो अब तो लौटने का टाइम है, घर से कॉल भी आ चुका है तो लौटना पड़ेगा। और लौटते लौटते देखिए यहाँ पे तो पैडी फील्ड से कल्टीवेशन होगा, इसकी वजह से आप ज़मीन को पानी दिया गया है। देखिए कितना सुंदर जो क्रेन है वो उड़ रहा है। आप ये सब देखते देखते ही घर लौट जाएंगे। तो इसके साथ ये ब्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है, फिर मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में। सब मस्त रहिए, खुश रहिए। आज के लिए बाय बाय।